Hello everybody, welcome to Sgr Education. Sgr Education में आपका स्वागत है। हम एक न्यू एग्जाम टॉपिक सीरीज कर रहे थे जिसमें मैंने पहला वीडियो बनाया था एक्सोजीनियस और Endogenous Variable के बारे में। नहीं देखा है तो ज़रूर देखना। आज बात करेंगे कि Parametric और Non Parametric Test क्या होते हैं। बहुत बार आपने देखा होगा कि इसके एग्जाम्पल्स पेपर में आ जाते हैं, सैम्पल क्वेश्चंस में भी होते हैं, प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस में भी आपको ये क्वेश्चन दिखता होगा। और कभी-कभी ये भी पूछ लिया जाता है एक स्टेटमेंट देके कि ये पर्टिकुलरली Parametric test है या ये एक Non Parametric Test है, दोनों में कौन सी ऐसी विशेषताएं हैं। और इसके एक फुल ऑन कंपैरिजन को भी करेंगे जिसमें कि और भी बहुत सारी चीज़ें हैं जिसके बेसिस पे एक टेस्ट को Parametric test या एक Non Parametric Test कहा जाता है। आप मुझसे Unacademy पे पढ़ सकते हैं। Unacademy पे मैं paper 1 और मेरा सब्जेक्ट कॉमर्स पढ़ाता हूँ। और एक और इंपॉर्टेंट चीज़ मैं आपके ध्यान में दिलाना चाहता हूँ, क्योंकि फेब में एग्ज़ाम है और इसके साथ-साथ आपका अगला एग्ज़ाम भी अनाउंस हो गया है जून में, तो आपके पास एक अच्छा मौका है कि अगर आप एक छः महीने की Subscription प्लान लेके Unacademy के प्लस में खुद को एनरोल कर लें और उसको अगर आप अच्छे से पढ़ते हैं छः महीने तो आपको Unlimited Access मिल जाएगा सारी लाइव क्लासेस का, रिकॉर्डेड क्लासेस का, क्योंकि कोर्स जो है वो दिसंबर से ही शुरू हो गए थे, तो आपको तैयारी करने के लिए कुछ रिकॉर्डिंग्स भी करनी पड़ेंगी और आपको सारी टेस्ट सीरीज़ और हमारी जो ई बुक है, जो फ्री नोट्स हैं कॉमर्स के सब्जेक्ट में और बाकी सब्जेक्ट्स में भी, तो वो आपको मिल पाएंगे, वो भी आप एक्सेस कर सकते हैं। Unacademy अभी 2023 नए साल पे 23% का डिस्काउंट दे रही है आपके सभी कोर्सेज पे, तो आप ये मेरा कोड यूज़ कर सकते हैं एस जी आर वाई टी, इससे आपको 23% डिस्काउंट मिल जाएगा। और आप एक छः महीने के Subscription में, जिसके प्राइजेज़ आपको यहाँ पे देखने को मिल रहे होंगे, आप तैयारी कर पाएंगे दो अटेम्प्ट्स के लिए। और अगर आप सही से पढ़ाई करते हैं तो आपका फरवरी वाला अटेम्प्ट ही बहुत ईजिली जो है वो क्रैक हो सकता है। तो सबसे पहले बात करते हैं Parametric test और Non Parametric Test होते क्या हैं। लेकिन पैरामीटर क्या होता है जिसके ऊपर शब्द Parametric टिका है? पैरामीटर शब्द का अर्थ होता है जो पॉपुलेशन से आया है। तो पैरामीटर मतलब कि जो पॉपुलेशन शब्द, और पॉपुलेशन क्या होता है? पॉपुलेशन मतलब कि जहां पे सबको कंसिडर किया जा रहा हो, पॉपुलेशन के एक हिस्से को कंसिडर किया जाता है, तो हम जैसे कहते हैं कि सैंपल को जो है कंसिडर किया जा रहा है। तो Parametric मतलब पॉपुलेशन, पॉपुलेशन मतलब जहां सबको कंसिडर किया जाता हो। तो सबसे पहले तो एक आसान सी डेफिनेशन सुन लीजिए जिनसे कि ये दो टेस्ट आपको बहुत ईजिली समझ में आ जाएंगे। तो पहली बात कि Parametric test वहां यूज होते हैं जहां डेटा नॉर्मल डिस्ट्रीब्यूशन से आता है। Parametric test वहां यूज होते हैं जहां पे डेटा नॉर्मली डिस्ट्रीब्यूटेड होता है। Non Parametric Test वो होते हैं जहां डेटा नॉन नॉर्मल डिस्ट्रीब्यूशन से आता है, और Non Parametric Test में डेटा नॉर्मली डिस्ट्रीब्यूटेड नहीं होता है। अब आप कहेंगे कि ये नॉर्मल डिस्ट्रीब्यूशन क्या है? नॉर्मल डिस्ट्रीब्यूशन कर्व कुछ इस तरीके का दिखता है जिसको हम बेल कर्व बोलते हैं।
अब आपको बस इसे बहुत ही ईजी एग्जाम्पल से समझ जाना है। कैसे? कि हमने देखा है कि हर क्लास में जब से हम बचपन में पढ़ते हुए आए हैं, कुछ बच्चे होते हैं जो बहुत अकेडमिकली ब्रिलियंट होते हैं, 99, 98% वाले, कुछ होते हैं जो एकदम ही 33% भी मुश्किल से आ पाते हैं। लेकिन सारे बच्चे ना ब्रिलियंट होते हैं, ना सारे बच्चे जो है आपको पुअर साइड पे देखने को मिलेंगे, 33% पे संघर्ष करते हुए देखने को मिलेंगे। दो चार इस कैटेगरी में, दो चार इस कैटेगरी में मिलते हैं। ज़्यादातर बच्चे एवरेज होते हैं। यही जनरली हम देखते हुए आए हैं हमेशा से। इसी को पॉपुलेशन कैरेक्टरिस्टिक भी कहा जाता है कि इन जनरल लाइफ में ज़्यादातर लोग जो हैं वो एवरेज होते हैं, मुकाबले कि ज़्यादातर लोग आपको बहुत ही ब्रिलियंट साइड कम देखने को मिलेंगे और बहुत ही पुअर साइड कम देखने को मिलेंगे। तो अगर ऐसी स्थिति है जहां ज़्यादातर लोग एवरेज में है, मतलब 68% लोग जो हैं वो एवरेज कैटेगरी में आते हैं, और फिर यहाँ पे ये मीन है और ये सिर्फ वन स्टैंडर्ड डेविएशन अवे लिखा हुआ है, तो ऐसे डेटा को नॉर्मली डिस्ट्रीब्यूटेड डेटा कहते हैं। अब जहां नॉर्मली डिस्ट्रीब्यूटेड डेटा है वहां Parametric का टेस्ट लगता है, और जहां non normal distribute non normal distribution हो कि आपको डिस्ट्रीब्यूशन ऐसा नजर आए जहां एवरेज जो है वो कुछ नहीं है, सारे सुपीरियर की तरफ हैं, जहां ऐसा नजर आए तो इन्हें स्क्यूड कर्व्स कहते हैं कि या तो पॉजिटिव स्क्यूनेस या नेगेटिव स्क्यूनेस। तो यहाँ पे हम लोगों को एक छोटी सी बात समझ लेनी है कि जहां डेटा नॉर्मल डिस्ट्रीब्यूशन से आएगा, जहां टेल में आपको बहुत कम डेटा देखने को मिलेगा, तो ये वो बहुत ब्रिलियंट लोग हैं और ये वो बहुत ही पुअर लोग हैं, जबकि ज़्यादातर लोग आपको देखने को मिलेगा कि एवरेज से ही बिलोंग करते हैं। तो ऐसे डेटा को हम नॉर्मली डिस्ट्रीब्यूटेड डेटा कहते हैं। और जहां भी डेटा नॉर्मल डिस्ट्रीब्यूशन से आता है वहां पे हम जनरलाइजेशन कर सकते हैं। वहां हम पहले से ही सोच सकते हैं कि पॉपुलेशन ऐसी ही होगी, कुछ लोग ब्रिलियंट आएंगे, कुछ लोग पुअर आएंगे, कुछ लोग जो है इस तरीके के होके ज़्यादातर लोग हमको एवरेज मिलेंगे। तो ऐसे केस में Parametric test किया जाता है जहां नॉर्मल डिस्ट्रीब्यूशन से डेटा आए, और Non Parametric Test किया जाता है जहां पे डेटा नॉन नॉर्मल डिस्ट्रीब्यूशन से आए। तो इसलिए यहाँ पे एक बात और देखेंगे आप कि ये लिख दिया जाता है कि एक टी मेजरमेंट या टी टेस्ट को यहाँ पे फॉलो किया जाता है। क्यों? क्योंकि हमें mean of the original population जो है वो कहीं ना कहीं Parametric test में पता लग जाता है, क्योंकि डेटा नॉर्मल डिस्ट्रीब्यूशन से आ रहा है तो हमको आइडिया है कि 68% लोग एवरेज में आ रहे हैं, दो तीन, दो तीन परसेंट जो है वो टेल्स में होते हैं, तो वो एवरेज पुअर कैटेगरी और ब्रिलियंट कैटेगरी के लोग हैं। फिर इसके बाद यहाँ पे कि हमें वैल्यू ऑफ द मीन जो है वो हम जान जाते हैं, या हम अज्यूम कर लेते हैं कि भाई यहाँ पे 68% तो आपको वन स्टैंडर्ड डेविएशन अवे में ही लोग मिल जाएंगे, और पॉपुलेशन वेरिएंस जो है <clears throat> वो हम निकाल लेते हैं अकॉर्डिंग टू कि हमें जो सैंपल मिल रहा है पॉपुलेशन से। तो पॉपुलेशन यहाँ एस्टिमेट हो जाती है, अज्यूम कर ली जाती है, क्योंकि हमको पता है डेटा नॉर्मल डिस्ट्रीब्यूशन से आ रहा है। Non Parametric Test में ऐसा कुछ नहीं होता, क्योंकि यहाँ पे कोई ज़रूरत ही नहीं पड़ती हमको कि हम जो है डिस्ट्रीब्यूशन को कंसिडर करें, और इसीलिए जो Non Parametric Test होते हैं ये इस तरह के हाइपोथेसिस टेस्ट होते हैं जो डिपेंड नहीं करते किसी भी तरह के हाइपोथेसिस पे, और it is in the non parametric test एक टेस्ट डिपेंड नहीं करता है। तो यहाँ पे ये टेस्ट डिपेंड करता है मीन पे, एवरेज पे, और यहाँ डिपेंड करता है Non Parametric Test हमेशा मीडियन पे। ये क्वेश्चन भी आ जाता है पेपर में। और ये मेथड जो है इसीलिए इसको डिस्ट्रीब्यूशन फ्री टेस्टिंग कहते हैं। इसके लिए डेटा का डिस्ट्रीब्यूशन से आना ज़रूरी नहीं है। अब ज़रा एक कंपैरिजन पे चलते हैं, जिससे कि आपको ये बिल्कुल क्लियर हो जाएगा कि और भी एस्पेक्ट हैं इसको देखने के। तो जहां तक बात अजम्पशन की हो रही है तो Parametric test में तो हम अजम्पशन कर रहे हैं कि हमारा डेटा नॉर्मल डिस्ट्रीब्यूशन से आ रहा है, तो मैक्सिमम लोग एवरेज में फॉल आउट करेंगे, अड़सठ परसेंट लोग तो हमें वन स्टैंडर्ड डेविएशन जो है अवे मिल जाएंगे मीन से। यहाँ इससे स्टैंडर्ड डेविएशन अवे देखना कहते हैं, किसी को नहीं पता है तो। ये हमारा मीन है, ये एवरेज है, ये सिर्फ एक स्टैंडर्ड डेविएशन अवे दूर है डेटा, ये दो स्टैंडर्ड डेविएशन अवे है और ये तीन स्टैंडर्ड डेविएशन अवे है। तो अजम्पशन तो हम यहाँ करके चल रहे हैं, जबकि Non Parametric Test में हमने कोई अजम्पशन नहीं की है। सेंट्रल टेंडेंसी की वैल्यू की बात करें तो यहाँ हम मीन को कंसिडर करते हैं जो मैंने आपको बताया, और यहाँ हम मीडियन को कंसिडर करते हैं। कोरिलेशन की बात करें तो यहाँ पियर्सन का कोरिलेशन वाला पार्ट लगेगा Parametric में, जबकि यहाँ स्पीयरमैन का कोरिलेशन जो है वो लगेगा Non Parametric में। हम यहाँ नॉर्मल प्रोबेबिलिस्टिक डिस्ट्रीब्यूशन की बात करते हैं और यहाँ आर्बिट्री मतलब कि नॉन नॉर्मल डिस्ट्रीब्यूशन की बात होती है। यहाँ पे पॉपुलेशन की नॉलेज हमको होती है क्योंकि ज़्यादातर हम पॉपुलेशन के बारे में यही जानते हैं कि most people fall in average category, some are brilliant some are poor. यहाँ पॉपुलेशन नॉलेज की हमें ज़रूरत ही नहीं पड़ती है। ये इस्तेमाल होते हैं इंटरवल का डेटा निकालने के लिए, जबकि ये इस्तेमाल होते हैं नॉमिनल मतलब नेम ऑर्डर वाला डेटा निकालने के लिए। और यहाँ जो एप्लीकेशन है वो होती है वेरिएबल्स के ऊपर, जबकि यहाँ वेरिएबल्स के साथ साथ जो एट्रीब्यूट्स होते हैं मतलब जो उनकी विशेषता होती है किसी चीज़ की, कि भाई इस इंसान की ये एट्रीब्यूट है, इस इंसान की ये पर्सनैलिटी है, तो यहाँ एट्रीब्यूट्स पे भी बात हो सकती है। इसीलिए टी टेस्ट और जेड टेस्ट बेस्ट एग्जाम्पल है Parametric test का, और मैन विटनी और क्रुक्सल वॉलिस जो है वो बेस्ट एग्जाम्पल है Non Parametric Test का। मैं इसकी एक लिस्ट और आपको टेलीग्राम में दे दूंगा, लिंक टेलीग्राम का हमारा डिस्क्रिप्शन में है, उसको ज्वाइन कर लीजिए। paper 1 का वहाँ पे ग्रुप है, सभी क्लासेस के बारे में आपको जानने को मिल जाएगा। और अगर आपको लगता है कोई टॉपिक हमसे छूट रहा है और पढ़ाना चाहिए और वीडियोज आनी चाहिए तो आप ज़रूर बताइएगा। अगला टॉपिक होगा cognitive behavioural therapy CBT, paper 1 का टॉपिक है, जिसकी वीडियो आपको कल मिलेगी। शुक्रिया, चैनल को subscribe करिए।